Hello friends, welcome to RK exam cracker. मैं विष्णु दत्त शर्मा एक बार फिर से आपका आपके अपने YouTube channel RK exam cracker पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए जो हमने IB ACIO, RRB NTPC और ग्रुप डी के एग्जाम के लिए केमिस्ट्री के बेस्ट 400 क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट की है, उसका पार्ट टू लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं बिल्कुल सिलेक्टेड और अच्छे लेवल के क्वेश्चन आपके लिए लेकर आता हूँ और जो आने वाला IB ACIO exam है उसके लिए ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए बिल्कुल ध्यान से इन क्वेश्चन को देखिए और एग्जाम से पहले सभी वीडियोज़ को ज़रूर देख के जाइए, ये आपको एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर मिलने वाले हैं। और फ्रेंड्स, मैं बताना चाहूँगा, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, उससे आपको हमारी वीडियोज़ के लगातार नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप किसी भी वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। आज का जो पहला क्वेश्चन है देखते हैं, a polymeric substance use to make parachute is. एक जो पैराशूट को बनाने के लिए कौन सा पॉलीमर यूज होता है, किसका पॉलीमराइजेशन किया जाता है, कौन सा सबस्टेंस होता है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी विस्कोस। जो विस्कोस मटेरियल है वो पैराशूट बनाने के लिए यूज होता है। ड्रिंकिंग सोडा is, जो ड्रिंकिंग सोडा होता है, जो हम सोडा ड्रिंक करते हैं, वो कैसे नेचर का होता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, ये एसिडिक होता है, ड्रिंकिंग सोडा एसिडिक नेचर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the cathode of a lead storage battery is made up of. जो कैथोड टर्मिनल होता है लेड स्टोरेज बैटरी में वो किस चीज़ का बना होता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी लेड। जो लेड होता है लेड स्टोरेज बैटरी में वो कैथोड टर्मिनल का काम करता है। Which one of following is radioactive. चार एलिमेंट दिए गए हैं, बताना है कौन सा एलिमेंट इनमें रेडियो एक्टिव है। सही आंसर होगा ऑप्शन डी थोरियम। थोरियम है इनमें radioactive substance. Aluminium can be purified by, जो एल्यूमिनियम होता है उसको किस प्रोसेस के द्वारा प्योरीफाई किया जाता है, शुद्ध किया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी इलेक्ट्रोलिसिस की प्रोसेस के द्वारा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हुआ एग्जाम्स में। Impure camphor is purified by, जो अशुद्ध कैम्फर, कैम्फर होता है जो कपूर होता है उसको बोला जाता है कैम्फर, इसको किस प्रोसेस के द्वारा जो है प्योरीफाई किया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए सब्लिमेशन की प्रोसेस द्वारा कैम्फर को प्योरीफाई किया जाता है। Next, green house effect is caused by, जो ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है वो किस कारण होता है, किस गैस, कौन सी जो मेन गैस है जो इसके लिए उत्तरदायी होती है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी कार्बन डाइऑक्साइड। जो सी ओ टू गैस है वो ग्रीन हाउस गैस के लिए उत्तरदायी गैस होती है। Type metal used in printing press is an alloy of, जो टाइप मेटल है वो प्रिंटिंग प्रेस में यूज होता है मेनली, वो किस चीज़ का एलॉय है, किस चीज़ की वो मिश्र धातु है? एलॉय होता है दो अलग अलग मेटल्स का जो मिक्सचर होता है। सही आंसर होगा ऑप्शन बी लेड और एंटीमनी का जो एलॉय है वो है type metal.
Next, sour taste of Coca Cola is due to presence of. जो सोर टेस्ट होता है कोका कोला में जो हम पीते हैं वो किस चीज़ की प्रेजेंस के कारण होता है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, फॉस्फोरिक एसिड की प्रेजेंस के कारण जो है इसका सोर टेस्ट होता है। और फॉस्फोरिक एसिड का फॉर्मूला भी याद करेंगे H three P O four. Okay, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Bhopal gas tragedy is associated with leakage of. जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी, भोपाल में ये गैस लीक हुई थी, वो कौन सी गैस लीक हुई थी वहाँ पे मेनली? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, मिथाइल आइसोसाइनाइड। कई एग्जाम्स में ये रिपीट हुआ question. Iodise salt is beneficial for. जो आयोडाइज सॉल्ट होता है वो किस चीज़ के लिए बेनिफिशियल होता है, किस चीज़ के लिए फ़ायदेमंद होता है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, थायराइड फंक्शन के लिए जो है ये सॉल्ट हमारे लिए बेनिफिशियल है। The acid rain destroys vegetation because it contains. जो एसिड रेन होती है वो वेजिटेशन को यानी जो वनस्पति होती है हमारी उसको नष्ट कर देती है, डिस्ट्रॉय कर देती है। ये किस लिए करती है, क्या इसमें क्या होता है जिसके कारण ये नष्ट करती है इसको? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, सल्फ्यूरिक एसिड। और जो मेनली एसिड रेन में प्रेजेंट होता है वो एन ओ टू और एस ओ टू के जो एलिमेंट्स होते हैं। Diamonds are glittering and attractive because light incident on them undergoes. जो डायमंड्स होते हैं, जो हीरा होता है, वो काफ़ी चमकदार, ग्लिटरिंग और अट्रैक्टिव होता है क्योंकि जो लाइट उस पर इंसिडेंट होती है वो किस, क्या होता है, उस पर क्या इफेक्ट पड़ता है? सही आंसर होगा option B, multiple internal reflections. जो लाइट उसके ऊपर पड़ती है उसके द्वारा जो मल्टीपल इंटरनल रिफ्लेक्शन होते हैं उसके, और उसी के कारण ये अट्रैक्टिव और ग्लिटरिंग लगता है। The substance most commonly use as food preservative is. ऐसा कौन सा सबस्टेंस है इन ऑप्शन में जो फूड को, हमारा जो भोजन होता है उसको ख़राब होने से बचाने के लिए वो सुरक्षित रखता है, या तो उसको ख़राब होने से बचाता है या बोल सकते हैं हम उसको सुरक्षित रखता है। सही आंसर होगा option D, sodium salt of benzoic acid, ये फूड प्रिजर्वेटिव की तरह यूज किया जाता है। Catalyst is a substance which, catalyst है एक कैसा सबस्टांस होता है, उसका क्या प्रॉपर्टी होता है मेनली? सही आंसर होगा यहाँ पर option A, increases the rate of reaction. Catalyst है जो रिएक्शन के रेट को इंक्रीज करता है, और जो मेनली जो कैटलिस्ट है वो ये क्या करता है, जो रिएक्शन है उसके रेट को भी इंक्रीज कर देता है, लेकिन अपने आप को जो ये एलिमेंट जिसको भी हम कैटलिस्ट की तरह रिएक्शन में यूज करते हैं वो अपने आप को यूज नहीं करता, यानी अपने आप को कंज्यूम नहीं होने देता। Which of following gas is most toxic. चार गैसेज दी गई है, पूछा गया सबसे टॉक्सिक, सबसे जहरीली कौन सी है इनमें? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, कार्बन मोनोक्साइड है इन ऑप्शन में सबसे टॉक्सिक।
सोर मिल्क कंटेंस, जो मिल्क सोर हो जाता है यानी खट्टा हो जाता है, उसमें क्या होता है, किस कारण से वो सोर टेस्ट हो जाता है उसका? सही आंसर होगा option D lactic acid. Lactic acid के कारण सोर टेस्ट हो जाता है मिल्क का। The acid used in lead storage cells is, जो लेड की स्टोरेज सेल्स होती हैं, बैटरी होती हैं, उनमें जो एसिड है वो कौन सा यूज होता है? सही आंसर होगा option D sulphuric acid, H two S O four इसका फॉर्मूला होता है। Alum stops bleeding in minor cuts because of, जो एलम होती है जिसको फिटकरी बोला जाता है हिंदी में जनरली, वो हमारा जो है खून अगर बहता है, कहीं पर कट लग जाता है तो उसको ब्लीडिंग को रोकती है वो। Because of, किस लिए रोकती है? क्योंकि इसका प्रॉपर्टी होता है कोगुलेशन का। ऑप्शन डी सही होगा, कोगुलेशन की प्रॉपर्टी के कारण ये ब्लड को स्टॉप करती है। Plaster of Paris is made by partial dehydration of, जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है काफ़ी इंपॉर्टेंट मटेरियल है ये, ये बनाया जाता है किस चीज़ के पार्शियल डिहाइड्रेशन से? सही आंसर होगा ऑप्शन बी जिप्सम सॉल्ट के पार्शियल डिहाइड्रेशन से। Water can be separated from alcohol water mixture by, जो पानी है वाटर है उसको अल्कोहल के अल्कोहल वाटर के मिक्सचर से कैसे सेपरेट किया जाता है, किस प्रोसेस के द्वारा ये सेपरेट किया जाता है? सही आंसर होगा option B, sorry option C distillation की प्रोसेस के द्वारा। मिल्क शुगर is, जो मिल्क में शुगर पाया जाता है वो कौन सा पाया जाता है? ये टाइप्स दिए गए हैं शुगर के, तो मिल्क शुगर कौन सा होता है इनमें? सही आंसर होगा ऑप्शन ए लैक्टोज, मिल्क में लैक्टोज शुगर पाया जाता है। Petroleum is a mixture of, petroleum किस चीज़ का मिक्सचर होता है? सही आंसर होगा हाइड्रोकार्बन्स का, यानी जो पेट्रोलियम है अलग अलग हाइड्रोकार्बन्स जो कार्बन और हाइड्रोजन के कंपाउंड्स होते हैं उनका मिक्सचर होता है। The gas used for filling weather balloons, जो वेदर बैलून्स होते हैं जिनसे हम वेदर का पता लगाते हैं, वो उनमें कौन सी गैस भरी जाती है, कौन सी गैस उनमें यूज होती है? सही आंसर होगा ऑप्शन है हीलियम गैस, एच ई इसका सिंबल होता है। Hydrogen is not found in atmosphere because, जो एटमॉस्फेयर है हमारा वायुमंडल है उसमें हाइड्रोजन गैस नहीं पाई जाती, तो क्या रीजन है इसका? सही आंसर होगा option B it is the lightest gas, क्योंकि ये सबसे जो है हल्की गैस होती है। Who discovered the atom bomb, जो एटम बम है उसको किन्होंने डिस्कवर किया, किन्होंने एटम बम की खोज की? सही आंसर होगा ऑप्शन सी ऑटो होन ने। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Which one of following organic compounds has fruity smell, चार ऑर्गेनिक कंपाउंड्स दिए गए हैं, कौन से की जो कौन से कंपाउंड है जिसकी फ्रूटी स्मेल, जो फ्रूट्स की स्मेल होती है वो होती है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी एस्टर, जो एस्टर्स होते हैं उनकी फ्रूटी स्मेल होती है।
What, what material is use to make electric heater coil. जो इलेक्ट्रिक हीटर जो घरों में यूज करते हैं उसकी कोयल बनाने के लिए जो मेनली हीटिंग का इफेक्ट प्रोड्यूस करती है, कौन सा एलिमेंट यूज किया जाता है, कौन सा मटेरियल? सही आंसर होगा ऑप्शन डी नाइक्रोम। काफ़ी important question. By product obtained by soap industry is, जो सोप इंडस्ट्री है, जो साबुन की इंडस्ट्री है, उसका बाई प्रोडक्ट क्या मिलता है वहाँ पर? सही आंसर होगा option B glycerol. Polythene is a polymer of, जो पॉलीथीन है वो किस चीज़ का पॉलीमर है? सही आंसर होगा इथाइलिन। ऑप्शन ए सही होगा, इथाइलिन है जो उसको मिलाकर उसकी पॉलीमराइजेशन करा के पॉलीथीन बनाया जाता है। When formaldehyde and potassium hydroxide are heated we get, जब फॉर्मेल्डिहाइड को और पोटाशियम हाइड्रोक्साइड को मिलाकर हीट किया जाता है तो हमें क्या मिलता है? तो इस रिएक्शन के बाद ऑप्शन बी सही होगा, मिथाइल अल्कोहल मिलेगा हमें। When concentrated H two S O four is added to dry K N O three brown fumes are evolved. जब जो कंसनट्रेटेड H two S O four है उसको ड्राई के एन ओ थ्री के साथ मिलाया जाता है तो जो ब्राउन कलर के फ्यूम्स यानी धुआं सा जो है बाहर निकलता है। ये फ्यूम्स है वो किस कारण से होते हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन सी एन ओ टू की प्रेजेंस के कारण। The polymer used in making plastic crockery is, जो प्लास्टिक की क्रॉकरी यूज करते हैं हम उसमें उनको बनाने के लिए, प्लास्टिक क्रॉकरी बनाने के लिए कौन सा पॉलीमर यूज होता है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी मेलामाइन। ये भी एक प्लास्टिक का टाइप है। Vulcanisation of rubber is carried out by adding, जो वल्केनाइजेशन यानी जो वल्कनीकृत बोला जाता है इसको हिंदी में, जो रबड़ का वल्केनाइजेशन किया जाता है उस प्रोसेस में क्या ऐड किया जाता है रबड़ में? सही आंसर होगा option A sulphur. Which gas is used as fire extinguisher? Fire extinguisher means जो आग को बुझाने का काम करती है, तो कौन सी गैस इस काम में यूज होती है? सही आंसर होगा option A carbon dioxide gas use होती है फायर एक्सटिंग्विशर्स में। Which one of following is extensively sorry extensively used for sterilising water? Sterilise होता है पानी को रोगाणु रहित करना। स्टेरिलाइज मीन्स पानी को जो है रोगाणु रहित करना, रोगाणुओं को उसमें जो रोगाणु प्रेजेंट है उनको मारना। तो इसके लिए कौन सी जो प्रोसेस है या कौन सा एलिमेंट यूज होता है? चार ऑप्शन दिए गए यहाँ पर। सही आंसर होगा हमारा option A bleaching powder use होता है स्टेरिलाइजिंग करने के लिए वाटर की। The major constituent of air is, air का हवा का पूछा गया सबसे बड़ा जो मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट है कौन सा होता है? तो सबसे ज़्यादा जो गैस पाई जाती है वो है मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट, ऑप्शन ए सही होगा nitrogen. Rusting of iron, rusting of iron takes place due to, जो आयरन पर लोहे पर जो जंग लगता है वो किस कारण से होता है, कौन सी प्रोसेस इसके लिए उत्तरदायी है? सही आंसर होगा option A oxidation.
German silver used for making utensil is an alloy of. जो जर्मन सिल्वर है वो बर्तनों को बनाने के काम आता है, वो किस चीज़ का एलॉय है, किस चीज़ की मिश्र धातु है, किस किस को मिला के वो बनाया जाता है। तो सही आंसर होगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी, कॉपर, जिंक और निकल, इन तीनों को मिला के जर्मन सिल्वर बनता है। The purity of gold is expressed in carats. जो गोल्ड है, सोना है, जो उसकी जो प्योरिटी है उसकी शुद्धता कैरेट में नापी जाती है। जो प्योरेस्ट फॉर्म है गोल्ड की वो कितने कैरेट की होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पूछा गया कौन सा सही है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए चौबीस carat. Petroleum consist of a mixture of, जो पेट्रोलियम है वो किस चीज़ का मिक्सचर होता है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी हाइड्रोकार्बन्स का। The lustre of metals is because of, जो मेटल्स की चमक होती है, लस्टर होती है, वो किस कारण से होती है? सही कौन सा यहाँ पर इसके रिलेटेड स्टेटमेंट है, रीजन है। सो, सही आंसर होगा option C reflection of light due to the pressure of free electrons. जो लाइट रिफ्लेक्ट होती है और वो किस कारण से होती है? फ्री इलेक्ट्रॉन्स की प्रेजेंस के कारण। सॉरी, प्रेशर नहीं है, प्रेजेंस है। जो मेटल्स में फ्री इलेक्ट्रॉन्स मिलते हैं और उनके कारण लाइट का रिफ्लेक्शन होता है, उसी से लस्टर की जो है प्रॉपर्टी आती है मेटल्स में। One of the following is use to dissolve noble metals. कोई बताना है कौन सा एसिड, चार एसिड दिए गए हैं, कौन सा एसिड है जो सभी नोबल गैस को अपने अंदर डिजोल्व करता है, घोल लेता है। सही आंसर होगा ऑप्शन डी एक्वारेजिया। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। An emulsion is a colloid of, जो इमल्सन होता है वो एक टाइप का कोलॉइड होता है, कोलॉइड होता है एक टाइप का मिक्सचर, तो ये किस चीज़ का मिक्सचर होता है? सही आंसर होगा option B liquid in liquid. जो इमल्सन होता है वो लिक्विड इन लिक्विड, यानी लिक्विड के अंदर दो लिक्विड मिले हुए होते हैं वो, और इसमें वो है अच्छी तरह घुलते नहीं, वो थोड़े अलग अलग से रहते हैं इमल्सन में। Next, percentage of carbon in steel ranges from, जो कार्बन में सॉरी स्टील में कार्बन की जो प्रेजेंस होती है, जो रेंज होती है, वो कितने परसेंट होती है? सही आंसर होगा वन टू फाइव, एक से पाँच परसेंट तक प्रतिशत तक ये स्टील में कार्बन की जो है मात्रा पाई जाती है। Which of following is not present in German silver. अभी देखिए पिछला क्वेश्चन भी किया था हमने, वो भी यही सेम क्वेश्चन है लेकिन लैंग्वेज बदल दी गई है। पूछा गया आपकी बार जर्मन सिल्वर में इन चार एलिमेंट्स में से कौन सा प्रेजेंट नहीं होता है, तो इसलिए क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है और अच्छे से उसको सही से आंसर करना है। सही आंसर यहाँ पे होगा इसके अकॉर्डिंग सिल्वर। देखिए हमने देखा था जर्मन सिल्वर में कॉपर, निकल और जिंक प्रेजेंट होते हैं, तो यहाँ पर नोट पूछा गया तो सिल्वर आंसर होगा। The major harmful gas emitted by automobile vehicles which causes air pollution is, पूछा गया है जो ऑटोमोबाइल से कौन सी हार्मफुल गैस निकलती है जो एयर पोल्यूशन के लिए सबसे ज़्यादा उत्तरदायी है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए कार्बन मोनोक्साइड। तो जो एयर पोल्यूशन के लिए सबसे ज़्यादा उत्तरदायी है जो कि ऑटोमोबाइल से निकलती हुआ है कार्बन मोनोक्साइड, इसका formula C O।
Which one of following is a major green house gas. सबसे ज़्यादा जो मेजर जो सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस है वो कौन सी है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए कार्बन डाइऑक्साइड। वैसे ये सभी होती हैं ग्रीन हाउस गैसेज, लेकिन सबसे जो मेजर गैस है, मेजर ग्रीन हाउस गैस है वो है carbon dioxide C O two. Pasteurisation is the process in which milk is heated. जो पाश्चरीकरण या पाश्चराइजेशन की प्रोसेस है उसमें मिल्क को कितने डिग्री सेल्सियस तक हीट किया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी 63 डिग्री सेल्सियस तक लगभग 30 मिनट के लिए मिल्क को हीट किया जाता है पाश्चराइजेशन में। The freezer in a refrigerator is lifted near the top. जो फ्रीजर होता है रेफ्रिजरेटर में, हमारे घरों में जो हम फ्रिज यूज करते हैं उसमें जो फ्रीजर होता है वो हमेशा टॉप पार्ट पे होता है। ओके, तो इसका क्या रीज़न है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, जो ये है इट फैसिलिटेट्स कन्वेक्शन करंट्स। जो कन्वेक्शन करंट्स फ्लो करते हैं उनको ये जो है फैसिलिटेट करता है। और बेसिक कंसेप्ट क्या होता है इसमें, देखिए मेनली जो हॉट एयर होती है वो ऊपर उठती है और ऊपर उठ के ही वो कोल्ड होती है। ये कंसेप्ट एयर का जो डेंसिटी से रिलेटेड है। हॉट एयर की डेंसिटी कम होती है और वो ऊपर उठती है, फिर उसको कूल होती है वो। तो ये कंसेप्ट है यहाँ पे, इसलिए इसको ऊपर रखा जाता है। The chemical name of common salt is, जो कॉमन सॉल्ट हम जो साधारण नमक घरों में यूज करते हैं उसका केमिकल नेम क्या है? सही आंसर होगा option A sodium chloride, N A C L इसका formula. Denatured spirit is ethanol mixed is mixed with, जो डीनेचर्ड स्पिरिट होता है उसमें इथेनॉल को किसके साथ मिक्स किया जाता है? सही आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन डी पायरिडीन। और जो मेन दूसरा एलिमेंट होता है इथेनॉल के साथ वो मिथेनॉल भी होता है, यहाँ पे ये भी याद करेंगे, इथेनॉल, मिथेनॉल और पायरिडीन भी मिक्स किया जाता है। The most abundant inert gas in atmosphere is, सबसे ज़्यादा जो इनर्ट गैस एटमॉस्फेयर में वायुमंडल में पाई जाती है वो कौन सी है इनमें से? सही आंसर होगा option C argon gas. Which metal is extracted from sea water, जो सी वाटर होता है, समुद्र का पानी होता है, उससे कौन सी मेटल एक्सट्रैक्ट की जाती है, निकाली जाती है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी मैग्नीशियम। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Percentage of lead in lead pencils, देखिए ध्यान दीजिए बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार रिपीट हुआ ये क्वेश्चन। लेड पेंसिल होती है जिससे हम लिखते हैं, उसमें लेड की कितनी मात्रा होती है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए जीरो। लेड है इसमें, इसका नाम लेड पेंसिल होता है, लेकिन लेड है जो पीबी होता है जिसका सिंबल, इसमें लेड नहीं होता, सीसा नहीं होता। What is not effective in extinguishing a fire caused by petrol because, sorry water is not effective. जो पानी होता है वो अगर पेट्रोल से कोई आग लग जाती है तो वो उसको बुझाने में इफेक्टिव नहीं होता, प्रभाव नहीं डालता कुछ। क्यों नहीं डालता, ये क्या रीजन होता है, because पूछा गया। सही आंसर होगा option D, water and petrol होते हैं जो वो इमिसिबल होते हैं, वो एक दूसरे में मिक्स नहीं होते with each other. Okay, and petrol, और दूसरा क्या रीजन है, petrol which forms the upper layer contributes continue to burn. जो पेट्रोल होता है वो ऊपर रहता हमेशा और वो जो है उससे आग जलती रहती है।
Helium gas is used in gas balloons instead of hydrogen gas because, जो गैस के जो बैलून्स होते हैं उनमें मेनली हीलियम गैस यूज की जाती है, हाइड्रोजन नहीं यूज की जाती। इसका क्या रीजन है ये पूछा गया। सही आंसर होगा नॉन कंबस्टिबल। जो हीलियम गैस होती है वो नॉन कंबस्टिबल यानी वो जलने में हेल्प नहीं करती, ओके, लेकिन हाइड्रोजन है वो कंबस्टिबल गैस होती है। The gas use in artificial ripening of fruits, जो फ्रूट्स को हम आर्टिफिशियली कृत्रिम रूप से पकाते हैं उनमें कौन सी गैस यूज करते हैं? सही आंसर होगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन है एसिटिलीन, इथाइलिन भी बोलते हैं इसको। Ruby and sapphire are oxides of, जो रूबी और सैफायर जो कि अमूल्य कुछ हीरे होते हैं हमारे, रूबी एंड सैफायर्स, वो हैं जो ऑक्साइड्स किस चीज़ के ऑक्साइड होते हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, एल्यूमिनियम के ये ऑक्साइड होते हैं। The gas which turns into liquid at lowest temperature among the following, चार गैसेज दी गई है, पूछा गया है कौन सी ऐसी गैस है जो सबसे कम टेम्परेचर पर लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। सही आंसर होगा यहाँ पे इन ऑप्शन में option A hydrogen gas. Gun powder consist of a mixture of, जो गन पाउडर होता है वो किस चीज़ का मिक्सचर होता है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन सी, नाइट्रस सल्फर और चारकोल को मिला के यह गन पाउडर बनता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। In nuclear reactors graphite is used as an, पूछा गया जो न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं उनमें ग्रेफाइट का यूज कैसे किया जाता है, किस तरह से? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, मॉडरेटर की तरह यूज होता है graphite. Sea water can be purified by process of, जो सी वाटर होता है, समुद्र का पानी होता है, उसको किस प्रोसेस के द्वारा प्योरीफाई किया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए डिस्टिलेशन। ये भी काफ़ी important question. Detergents clean surfaces on the principle of, जो हमारे डिटर्जेंट्स हम जो है सरफेसेज को या फिर कपड़ों को क्लीन करने के लिए यूज करते हैं वो किस प्रिंसिपल पर जो है क्लीन करते हैं कपड़ों को? सही आंसर होगा ऑप्शन बी सरफेस टेंशन। ये भी कई बार पूछा गया question. The compound to which H two does not add is, पूछा गया है ऐसा कौन सा कंपाउंड है इन चार ऑप्शन में जिसमें एच टू यानी हाइड्रोजन है जो ऐड नहीं होती। सही आंसर होगा option B tetraphenyl ethylene. Ammonia is, sorry ये अमोनिया नहीं, आप इसको करेक्ट करिए, ये है ammonal, A double M O N A L, ammonal. Okay, ammonal is a mixture of, सही आंसर होगा हमारा यहाँ पे option A aluminium powder and ammonium nitrate. तो जो अमोनल है ये एक एक्सप्लोजिव होता है और ये एल्यूमिनियम पाउडर और अमोनियम नाइट्रेट का जो है मिक्सचर होता है।
Which gas does not form the part of atmosphere. चार गैसेज दी गई हैं, बताना है कौन सी गैस है जो एटमॉस्फेयर में नहीं पाई जाती, जो एटमॉस्फेयर का पार्ट नहीं है। सही आंसर होगा यहाँ पे option C chlorine. Nitrogen helium atmosphere में पाई जाती है। The fuel used in an atomic reactor is, एक एटॉमिक रिएक्टर में कौन सा फ्यूल यूज किया जाता है, कौन सा ईंधन यूज किया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी यूरेनियम। काफ़ी important question. White coal is, एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया। व्हाइट कोल किसको कहा जाता है? सफ़ेद कोयला। सही आंसर होगा ऑप्शन बी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को। The major constituent of gobar gas is, जो गोबर गैस बनाई जाती है उसका मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है उसमें? सही आंसर होगा ऑप्शन बी मीथेन। फॉर्मूला होता है C H four. The residue left after extracting juice from sugar and sugar bean and sugar cane is, जो शुगर केन होता है, गन्ना होता है, उससे जो है हम जूस तो निकाल लेते हैं, उसके बाद जो रेजिड्यू बचता है उसको क्या बोला जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी बैगेस। जो बैगेस है उसको हिंदी में हम खोई भी बोलते हैं, जनरली खोई बोलते हैं। जो जो गन्ने से जूस निकालने के बाद, रस निकालने के बाद जो रेजिड्यू बचता है उसको बैगेस बोला जाता है। The isotope of uranium used in atomic reactors is, जो एटॉमिक रिएक्टर्स में यूरेनियम हम फ्यूल की तरह यूज करते हैं, ये पहले क्वेश्चन आ चुका है, तो यूरेनियम का कौन सा आइसोटोप मेनली यूज करते हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए यूरेनियम 235। काफ़ी important question. The green house effect is caused by the higher level of which gas in atmosphere. जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है वो कौन सी गैस के कारण मेनली होता है, किस गैस के हाई लेवल के कारण होता है? सही आंसर होगा option B carbon dioxide, CO2 gas. Candle is a mixture of, जो कैंडल है, मोमबत्ती होती है हमारी, किस चीज़ का मिक्सचर होती है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए पैराफिन वैक्स और स्टीरिक एसिड का मिक्सचर होती है candle. Ethanol contains 5% water is known as, अगर इथेनॉल में 5% पानी है, 5% पानी मिला दिया जाता है तो इसको क्या बोला जाता है? तो इसको बोलेंगे रेक्टिफाइड स्पिरिट, ऑप्शन ए सही होगा। The important ore of aluminium is, जो एल्यूमिनियम है जिसका सिंबल ए एल होता है उसका इम्पोर्टेंट और कौन सा है इन चारों में? सही आंसर होगा बॉक्साइट, और इसका फॉर्मूला होता है A L two O three, aluminium trioxide भी बोलते हैं। Aqua regia is a one is to three mixture by volume of, पूछा गया जो एक्वारेजिया सॉल्यूशन होता है वो 1 और 3 के रेशो में किस चीज़ का मिक्सचर होता है? तो सही आंसर होगा कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड और कंसंट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो एच सी एल और ये एच एन ओ थ्री इनका मिक्सचर होता है, और रेशियो भी याद करेंगे वन इज टू थ्री इनका रेशियो होता है। तो काफ़ी इम्पोर्ट सॉरी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए।
What is the maximum water vapour content in the atmosphere? हमारा जो एटमॉस्फेयर है उसमें टोटल जो वाटर वेपर का कंटेंट है कितने परसेंट पाया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी तीन से चार प्रतिशत। The amount of chlorine available in water after disinfection is called as. जो पानी के डिसइंफेक्शन की प्रोसेस है उसके बाद, उसको करने के बाद जो क्लोरीन अवेलेबल बचती है, जो अमाउंट बच जाती है क्लोरीन को, उसको क्या बोला जाता है? सही आंसर होगा option B residual chlorine. Residual chlorine उसको बोला जाएगा। What are the major pollutants of cigarette smoke? जो सिगरेट का धुआं होता है उसका मेजर पॉल्यूटेंट कौन कौन से होते हैं उसमें? सही आंसर होगा ऑप्शन बी कार्बन मोनोक्साइड और जो निकोटीन है वो सिगरेट के धुएं में पॉल्यूटेंट्स प्रेजेंट होते हैं। Nuclear energy is a mineral based energy source. जो न्यूक्लियर एनर्जी है वो मिनरल बेस्ड एक एनर्जी का सोर्स है। इसको इट is derived from, इसको कहाँ से डिराइव किया जाता है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन है यूरेनियम से। जो यूरेनियम है एलिमेंट, उससे इसको जो न्यूक्लियर एनर्जी को डिराइव किया जाता है। Zinc sulphide is commonly used as, जो जिंक सल्फाइड है उसको मेनली किस तरह से यूज किया जाता है? तो सही आंसर होगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन सी रोडेंटिसाइड। इसको रेट पॉइजन भी बोला जाता है। जो चूहे हमारी फसलों को बर्बाद कर देते हैं कई बार, उनको ये मारने के लिए यूज होता है rodenticide zinc sulphide mainly. The purest form of water is, पानी की सबसे प्योरेस्ट फॉर्म किसको माना जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी रेन वाटर। जो वर्षा का पानी रेन वाटर होता है सबसे प्योरेस्ट माना जाता है वो। The main constituent of biogas is, जो बायोगैस यूज होती है उसका मेन कॉन्स्टिट्यूएंट, ये अभी रिपीट हो चुका क्वेश्चन, ऑप्शन बी मीथेन और सी एच फोर इसका formula. Aspirin is chemically known as, जो एस्पिरिन होते हैं जो मेडिसिन की तरह भी यूज होती है उसको केमिकली किस नाम से जाना जाता है? सही आंसर होगा option C acetyl salicylic acid. The most abundant element in the human bodies, जो मानव शरीर होता है उसमें सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला एलिमेंट कौन सा होता है? सही आंसर होगा option D oxygen. Which of following is not, sorry ये रियोट नहीं नोट है, not a green house gas. In option में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? सही आंसर होगा ऑप्शन है हाइड्रोजन। बाकी तीनों carbon dioxide, nitric oxide, chlorofluorocarbon यानी सी एफ सी, ये तीनों ग्रीन हाउस गैस होती हैं। हाइड्रोजन ग्रीन हाउस गैस नहीं है यहाँ पे। सही answer option A. Wax use for making candle is chemically a mixture of, जो वैक्स यूज होती है कैंडल बनाने के लिए वो केमिकली रासायनिक रूप से किस किस चीज़ से बनी होती है, किसका मिक्सचर होती है वो? सही आंसर होगा ऑप्शन ए एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन्स का मिक्सचर होती है। काफ़ी important question. Litmus is obtained from, जो लिटमस पेपर होता है हम यूज करते हैं, लिटमस होता है उसको कहाँ से मिलता है हमको, कहाँ से ये प्राप्त किया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी लाइकिन से।
Sorry, vinegar made by fermentation from cane sugar contains. जो विनेगर बनाया जाता है केन शुगर की फर्मेंटेशन प्रोसेस करके, उसमें मेनली क्या पाया जाता है, कौन सा एसिड होता है इनमें से? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, एसिटिक एसिड पाया जाता है विनेगर में, और विनेगर को हम हिंदी में सिरका भी बोलते हैं। Photo oxidation process is initiated by, जो फोटो ऑक्सीडेशन की प्रोसेस या प्रक्रिया है वो किसके द्वारा इनिशिएट की जाती है, शुरू की जाती है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, लाइट के द्वारा। जैसा कि फोटो से भी पता चल रहा है लाइट होता है इसका मीनिंग। अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, जो यूवी रेडिएशन होती हैं, striking the earth is due to depletion of. जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है वो अर्थ को स्ट्राइक करती हैं, वो किस चीज़ की डिप्लीशन, किस चीज़ को जो है डिस्ट्रॉय करने के बाद वो ये करती हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ओजोन। जो ओजोन लेयर है उसको डिप्लीट करके अल्ट्रावायलेट रेज जो है अर्थ को स्ट्राइक करती हैं। Major gaseous pollutant of thermal power station, जो थर्मल पावर स्टेशन होते हैं वहाँ पर सबसे ज़्यादा कौन सी गैस पॉल्यूट करती है, कौन सी गैस सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन पैदा करती है? सही आंसर होगा इसका हमारा option D, S O two, sulphur dioxide. The process of removing calcium and magnesium from hard water is known as. जो हार्ड वाटर होता है उसमें से हम कैल्शियम और मैग्नीशियम की जो इम्प्योरिटीज, जो अशुद्धियाँ होती हैं उनको रिमूव करते हैं, इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वाटर सॉफ्टनिंग। और हार्ड वाटर में कैल्शियम और मैग्नीशियम की अशुद्धियाँ होती हैं, ये ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। The tip of matchstick contains, जो मैचस्टिक यानी जो माचिस की तिल्ली होती है उसकी टिप पे जो मसाला लगा होता है वो क्या होता है मेनली? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, रेड फॉस्फोरस होता है उसमें। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The commercially sodium bicarbonate is known as, जो सोडियम कार्बोनेट होता है उसको कॉमर्शियली क्या बोला जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, बेकिंग सोडा। इसका फॉर्मूला होता है N A H C O three, sodium bicarbonate. An emulsifier is an agent which, एक जो इमल्सीफायर होता है वो एक एजेंट होता है, वो क्या काम करता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, स्टेबिलाइजेज एन इमल्सन। जो एक इमल्सन होता है उसको ये स्टेबिलाईज करता है इमल्सीफायर। और इमल्सन मैंने बताया था आपको, ये लिक्विड, दो लिक्विड को मिलाकर बनाया जाता है जो आपस में पूरी तरह से घुलनशील नहीं होते हैं। Mortar is a mixture of water, sand and blank. जो मोर्टार होता है वो पानी, वाटर, सैंड और किस चीज़ का मिक्सचर होता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, स्लेक्ट लाइम, यानी वाटर, सैंड और स्लेक्ट लाइम को मिला के मोर्टार बना होता है। Which of following substance is highly plastic. चार सबस्टांस दिए गए हैं, उनमें से सबसे ज़्यादा प्लास्टिक मटेरियल का कौन सा बना होता है, हाईली प्लास्टिक कौन सा होता है? सही आंसर होगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी, क्ले। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
आज का लास्ट क्वेश्चन करते हैं, द नेशनल केमिकल लेबोरेटरी जो एनसीएल बोला जाता है, भारत की जो राष्ट्रीय रासायनिक लैब है, प्रति प्रयोगशाला है, इज लोकेटेड इन, वो कहाँ पर है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी पुणे महाराष्ट्र में है ये एनसीएल नेशनल केमिकल लेबोरेटरी। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर आज के हंड्रेड क्वेश्चन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए वो हमने डिस्कस कर लिए। आशा करता हूँ ये क्वेश्चन जो मैं यहाँ पर आपके लिए लाता हूँ और जो मैंने आज यहाँ पर डिस्कस किए वो आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। और फ्रेंड्स जो मैं यहाँ पर आपके लिए डेली वीडियोज़ लेकर आ रहा हूँ, अगर आपको हमारी वीडियोज़ पसंद आ रही हैं तो वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर भी करें और हमारी डेली वीडियो डेली क्लासेज के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। ऐसा करने से आपको हमारी डेली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे और आप किसी भी इम्पोर्टेंट वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स आज के इन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ ही आज की वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट में और अच्छे क्वेश्चन और अच्छे टॉपिक्स के साथ। तो फ्रेंड्स थैंक यू।